कैसे हो आप लोग और क्या हालचाल और कैसी चल रही है आपकी पढ़ाई, नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं मानव जनन Human Reproduction के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में। तो ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा खास और महत्वपूर्ण होने वाला है। इसके पहले हम लोगों ने लाइव क्लास लिया था पुष्पीय पादपों में लैंगिक जनन, उसमें हम लोगों ने बहुत ढेर सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को देखा था। तो वो वीडियो आप लोग जा करके देख लेना। Class 12th biology important questions की एक प्लेलिस्ट है और वहीं पर वो सभी वीडियो अपलोड हैं। आज हम लोग मानव जनन के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बात करने वाले हैं जो कि आपके बोर्ड एग्जाम में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं Human Reproduction से सवाल। तो क्या करना है, मैं वीडियो के लास्ट में आपको दीर्घ उत्तरीय क्वेश्चंस बताऊंगा कि जिनको आपको हर हाल में 110% उनको पढ़ना ही पढ़ना है। तो वो, वो क्वेश्चंस मैं आपको वीडियो के लास्ट में बताऊंगा। तो चलिए आज हम लोग एमसीक्यू से शुरू करते हैं। पहला एमसीक्यू है हमारे पास, एंड्रोजन स्रावित होता है। सबसे पहला एंड्रोजन, बताइए एंड्रोजन स्रावित होता है। सबसे पहले तो यहाँ पे ये बताइए कि जो एंड्रोजन होता है वो नर से स्रावित होता है या मादा से? बताइए। मादा से स्रावित होता है एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन। कौन सा? एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन। एंड्रोजन और टेस्टोस्टेरोन कहाँ स्रावित होता है? नर से, है ना? क्लियर है? अब देखो ऑप्शन क्या है हमारे पास। नर में कहाँ से स्रावित होता है? सार्टोली कोशिकाओं से, स्पर्मेटिड्स से, या फिर मो-, या फिर मस्तिष्क से, या फिर लीडिंग कोशिकाओं से। बताइए। तो जो लीडिंग कोशिकाएं होती हैं, कौन सी लीडिंग कोशिकाएं? लीडिंग कोशिकाएं, वहीं से एस्ट्रोजन और टेस्टोस्टेरोन स्रावित होता है। कौन सा? और एक हार्मोन्स और टेस्टोस्टेरोन। जो लीडिंग कोशिकाएं होती हैं वहीं से एंड्रोजन और टेस्टोस्टेरोन स्रावित होता है। टेस्टोस्टेरोन और एंड्रोजन ये दोनों हार्मोन्स हैं। क्लियर है? टेस्टोस्टेरोन क्या करता है? जो नर के अंदर सेकेंडरी सेक्सुअल करेक्टर होते हैं, द्वितीयक लैंगिक लक्षण होते हैं, उनको बढ़ावा देता है। कौन सा हार्मोन? टेस्टोस्टेरोन। और जो प्रोजेस्टेरोन होता है वो महिलाओं के अंदर, मादा के अंदर सेकेंडरी सेक्सुअल करेक्टर, द्वितीयक लैंगिक लक्षणों को बढ़ावा देता है। क्लियर है? एक क्वेश्चन और था टेस्टोस्टेरोन से, हम्म, कहाँ चला गया?
यार मैं रैंडम ऐसे ही पढ़ रहा था, मेरे को दिखा कि टेस्टोस्टेरोन, हाँ ये आया। टेस्टोस्टेरोन लीडिंग कोशिकाओं से स्रावित होता है, ये नर हार्मोन्स होता है। ये क्या करता है, इसका मेन काम क्या होता है, ये नर हार्मोन्स होता है, याद रखना। ये द्वितीयक लैंगिक लक्षणों को लक्षणों को विकसित करता है, किसके अंदर, नर के अंदर। अब दूसरा क्वेश्चन है, दूसरा क्वेश्चन है कि बताइए निषेचन कहां पर होता है, निषेचन कहां पर होता है? फैलोपियन नलिका में और वेजाइना में, <laughs> अंडाशय में या फिर गर्भाशय में? बताइए। बिल्कुल सही बता रहे हो। जो निषेचन होता है वो होता है फैलोपियन नलिका में, यानी कि फैलोपियन ट्यूब में। यदि पूछा जाए फैलोपियन ट्यूब में किस जगह पर होता है, तो वो होता है एम्पुलरी, एम्पुलरी इस्थमस जंक्शन। कहाँ पर? तो एम्पुलरी इस्थमस जंक्शन पर क्या होता है, ये निषेचन की क्रिया होती है। निषेचन में क्या होता है, निषेचन की क्रिया वो होती है कि जब नर युग्मक और मादा युग्मक आपस में मिलते हैं तो वही कहलाता है निषेचन। नर युग्मक क्या होता है, तो नर युग्मक शुक्राणु होता है और मादा युग्मक क्या होता है, मादा युग्मक अंडाणु होता है। दूसरा क्वेश्चन है, स्त्री में अंतर्रोपण के समय भ्रूण किस अवस्था में होता है? बताइए। स्त्री में अंतर्रोपण के समय भ्रूण किस अवस्था में होता है? जब फीमेल्स के अंदर जो इम्प्लांटेशन होता है, क्या होता है, इम्प्लांट होता है। क्या, जैसे निषेचन हुआ, ये देखो यहां पर, ये यहां पर निषेचन हुआ, फिर ये जो जाइगोट बना वो किस अवस्था में यहां पर जुड़ेगा, ये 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 जगह पर कौन है, ये जगह है गर्भाशय, यूट्रस। किस अवस्था में ये जुड़ेगा? चार ऑप्शन है, मोरुला, ब्लास्टुला, गैस्ट्रुला, न्यूरुला। बताइए कौन सी अवस्था में जुड़ेगा ये? चार ऑप्शन आपके पास दिए गए हैं, बोलिए। सबसे पहले जो ये युग्मनज बनता है ये छोटे-छोटे कोरक खंडों के रूप में विभाजित होता है। कौन से खंडों के रूप में? कोरक खंडों के रूप में, जिसको बोलते हैं ब्लास्टो, ब्लास्टोमियर्स। मैंने बताया था ना जब मानव जनन पढ़ा तो वहां मैंने बताया कि छोटे-छोटे कोरक खंडों के रूप में विभाजित होता है। छोटे-छोटे क्या बनते हैं? ब्लास्टोमियर्स बनते हैं। फिर ब्लास्टोमियर्स के बाद बनता है तूतक, जिसको बोलते हैं मोरुला। बताओ <coughs> सॉरी खांसी यार ठीक ही नहीं हो रही है। बताइए, मैंने बोला था ना तूतक बनता है, मोरुला बनता है, मोरुला के बाद कोरक पुटिका बनता है जिसको बोलते हैं ब्लास्टोसील। क्या बोलते हैं? ब्लास्टोसील। और ब्लास्टोसील के बाद बनता है ब्लास्टुला। क्या बनता है? हाँ ब्लास्टुला। ब्लास्टोसील के बाद क्या बनता है? तो वो बनता है ब्लास्टुला। और ये जो अवस्था पर जो जुड़ जाता है जाके, तो यही होता है ब्लास्टुला फेज। कौन सी अवस्था? ब्लास्टुला अवस्था यही होती है। यही अवस्था पर जो भ्रूण होता है, जो एम्ब्रियो होता है, यहाँ पर जाकर के जुड़ जाता है। कौन सी? ब्लास्टुला। तो जो मोरुला है ये क्या होती है? मोरुला तूतक अवस्था होती है, है ना। ब्लास्टोमियर छोटे छोटे कोरक खंड बन जाते हैं, कोशिका विभाजन होता है उसके अंदर, ये सारी चीज़ें उसके अंदर होती हैं। चौथे क्वेश्चन की तरफ चलें। देखिए इसको मिटा दूं मैं, बताइए। चलो इसको मिटा के चौथे क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। चलिए चौथा क्वेश्चन है कि ब्लास्टुला अवस्था में भ्रूण को सर्वप्रथम गर्भाशय से जोड़ने का कार्य कौन सी झिल्ली करती है? जो देखो क्वेश्चन बहुत सिंपल है, क्वेश्चन समझना है। बोल रहा है ब्लास्टुला अवस्था में, ये ब्लास्टुला अवस्था में गर्भाशय से जोड़ने का कार्य, इस ब्लास्टुला को ये गर्भाशय की तीन दीवार होती हैं, एंडोमेट्रियम, मायोमेट्रियम और पेरीमेट्रियम। तो ये अंदर वाली को बोलते हैं एंडोमेट्रियम। इसको इससे जोड़ने का कार्य कौन करता है बताइए? चार ऑप्शन दिए गए हैं, एमनियन, अपरा, एल, एलेंटियोस और यॉकसैक। क्या करता है, कौन करता है? तो ये जो जुड़ा होता है, जिससे कनेक्ट होता है, वो होता है अपरा, जिसको बोलते हैं प्लासेंटा। क्या बोलते हैं? तो इसको प्लासेंटा बोलते हैं। तो यहाँ पे मैंने बोला कि जो ये ब्लास्ट वो होता है, है ना, आपका क्या बोला यार, देखो मैं भूल गया, ब्लास्टुला। हाँ ब्लास्टुला जो होता है, ब्लास्टुला जो देखो गर्भाशय की जो अंदर वाली दीवार है, इसको बोलते हैं एंडोमेट्रियम, है ना। जो बीच वाली है इसको बोलते हैं मायोमेट्रियम, जो बाहर वाली दीवार है इसको बोलते हैं पेरीमेट्रियम, है ना। तीन दीवार होती हैं। तो जो एंडोमेट्रियम से जब ये आपका ब्लास्टुला जुड़ता है तो कौन जोड़ता है? अपरा जोड़ती है, आंवल जोड़ता है, जिसको प्लासेंटा बोलते हैं। ये क्वेश्चन था आपका, है ना। चलो अगला क्वेश्चन देखो, आर्तव चक्र को नियंत्रित करने वाला हार्मोन्स कौन सा है? आर्तव चक्र को आर्तव चक्र को कंट्रोल करने वाला, है ना, नियंत्रित करने वाला हार्मोन्स बताइए। आर्तव चक्र क्या था? मेंस्ट्रुअल साइकिल, इसके बारे में मैंने फुल डिटेल से बताया है, नहीं तो वीडियो आप लोग जाकर के देख सकते हो, menstrual cycle by Bioaman, वहां पर आप लोग जाकर देख सकते हो, आपको सभी वीडियो मिल जाएंगे। तो जो आर्तव चक्र होता है उसको नियंत्रित कौन करता है? चार ऑप्शन है, F S H follicle stimulating hormones. F S H hormones क्या करता है? फॉलिकल को स्टिमुलेट करता है। कौन से फॉलिकल को? जो आपकी एग सेल हो गई या फिर आपका स्पर्मेटिड्स हो गए, इनको स्टिमुलेट करता है, बढ़ावा देता है भाई चलो बनो अब तुम, तो इससे कोई लेना देना है ही नहीं। प्रोजेस्ट्रॉन सेकेंडरी सेक्सुअल करेक्टर लेता है। F S H, L H और एस्ट्रोजन कोई मतलब नहीं। जो ल्यूटेनाइजिंग हार्मोन्स होता है एल एच, जिसको हम लोग बोलते हैं ल्यूटेनाइजिंग हार्मोन्स, यही आर्तव चक्र को, मेंस्ट्रुअल साइकिल को कंट्रोल करता है, ये याद रखियो। क्लियर है? देखो ऐसे क्वेश्चन पूछेगा, नर में द्वितीयक लैंगिक लक्षणों के लिए कौन सा हार्मोन्स अनिवार्य है? टेस्टोस्टेरॉन, है ना। ये देखो सोलह कोशिकी अवस्था में भ्रूण कहलाता है, जो मैंने आपको तूतक बताया था, तूतक है ना, जिसको मोरुला बोलते हैं, वो कितने कोशिकी अवस्था का होता है? तो वो सोलह सेल स्टेज का होता है, है ना, सोलह कोशिकी अवस्था का होता है। कौन? मोरुला। वो क्या कहलाता है? वही आगे जा करके भ्रूण कहलाता, भ्रूण बनता है, है ना। एक चीज और बहुत अच्छा सा क्वेश्चन, जैसे मैंने आपको बताया था कि जब कोशिका की दीवारें होती हैं, जब युग्मनज की जो कोशिकाएं होती हैं तीन भागों में विभाजित हो, तीन झिल्लियां बनती हैं, उन्हीं तीन झिल्लियां से किसी का लीवर बन रहा है, किसी का पेट बन रहा है, किसी से मस्तिष्क बन रहा है, किसी से दिल बन रहा है, ऐसे बन रहा था यहाँ पर, है ना, ये जो कोशिकाएं बढ़ रही थी, है ना। तो यहाँ पर क्वेश्चन है कि भ्रूणी मीजोडर्मल स्तर से किसका विकास होता है? मीजोडर्मल स्तर से बताइए, मीजोडर्मल स्तर से जो भ्रूण का मीजोडर्मल स्तर होता है, मीजोडर्मल स्तर होता है, उससे किसका विकास होता है? तो जो मीजोडर्मल स्तर होता है उससे चार ऑप्शन है, यकृत, फेफड़ा, रक्त, मस्तिष्क। नहीं, मीजोडर्मल से विकास होता है हृदय का, या वो सॉरी मस्तिष्क का, और मे मीजोडर्मल से हृदय का भी विकास होता है, है ना। लेकिन यहाँ पर जो राइट आंसर है, यहाँ पे हृदय तो है नहीं, यहाँ पर मस्तिष्क दिया गया है, तो मीजोडर्मल से मस्तिष्क का विकास होता है। तीन लेयर होती हैं, है ना।
चलिए, एक क्वेश्चन ऐसा पूछा जाता है कि सार्टोली कोशिकाएं क्या करती हैं? सार्टोली जो कोशिकाएं होती हैं वो क्या करती हैं? देखो शुक्राणु बन जाता है, है ना, सार्टोली सेल। तो जो सार्टोली कोशिकाएं होती हैं वो शुक्राणु को भोजन प्रदान करती हैं। क्या करती हैं? वो शुक्राणु को भोजन प्रदान करती हैं, फूड उनको ए, वो करवाती हैं, देती हैं कि भैया लो खाना, तुम खा लो, तुम खूब खा लो खाना, है ना। तो शुक्राणु को भोजन कौन प्रदान करता है? तो वो करवाते हैं सार्टोली सेल, सार्टोली कोशिकाएं। तो इसमें देखो आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या है, सबसे पहले आपको पढ़ना है नर जनन तंत्र के बारे में, फुल डिटेल से वीडियो आपको आई बटन पर मिलेगा। फिर मादा जनन तंत्र पढ़ना है, आई बटन पर लिंक मिलेगा। फिर आर्तव चक्र पढ़ना है। इन तीन चीजों को आपको पढ़ना ही पढ़ना है, क्योंकि यहां से क्वेश्चन फंसेगा ही फंसेगा, हंड्रेड परसेंट श्योर है कि यहां से क्वेश्चन आएगा। फिर मुझे मत कहना कि भैया आपने बताया नहीं था कि यहां से भी क्वेश्चन आएगा। क्लियर है? तो चलिए आज के लिए क्लास यहीं तक, मिलते हैं कल की नेक्स्ट क्लास में जनन स्वास्थ्य का वीडियो लेकर के। तब तक के लिए पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए, क्योंकि हमें बदला नहीं बदलाव चाहिए। Wish you all the best, thank you.